Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं सभी? होपफुली सब अच्छे होंगे। क्लासेस चार दिन से नहीं हुई थी क्योंकि घर में प्रॉब्लम चल रही है, दीदी की बेटी बीमार थी तो इस वजह से मैं क्लास नहीं करा पाई। आज भी करा रही हूँ तो इसी वजह से थोड़ी बहुत बीच में गैप हो जाता है, वरना कंटिन्यूटी में क्लासेस रहती हैं। क्लास चल रही है CTET की, क्योंकि CTET अभी आया हुआ है तो आपके एग्ज़ाम है तो आपको तैयारी करनी है। जिसने फॉर्म फिल नहीं किया है फॉर्म फिल कर दें, क्योंकि जिस तरीके से आप फॉर्म फिल करेंगे उसी तरीके से आपका एग्ज़ाम होगा। ठीक है, अगर जल्दी करते हैं तो पहले एग्ज़ाम होगा और लेट फॉर्म फिल करते हैं तो लेट एग्ज़ाम होगा। बाकी यूपी टेट भी आएगा ही, तो यूपी टेट की CDP हम अब तक कर रहे थे, उसकी भी काफ़ी सारी क्लासेज मैं करा चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखी हैं तो जाकर देख लें। ठीक है, बाकी CTET की थ्योरी भी स्टार्ट करने वाले हैं। CTET की CDP, ईवीएस, हिंदी, इंग्लिश ये सब हम करने वाले हैं। और अगर आप बीएड कर रहे हैं तो सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ बीएड की क्लासेस चल रही हैं कॉलेज विद भावना पे। ठीक है, बाकी इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं Bhavna Tyagi ऑफिशियल सर्च करके। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, let's crack सोलह तेईस ऑफिशियल है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। हम कर रहे हैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, यानी क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, प्रैक्टिस नहीं कह सकते क्योंकि अभी तो अभी थ्योरी भी आपने नहीं पढ़ी है। जो लोग नए हैं वो उन्हें तो अभी सब चीज़ ऐसी लग रही होंगी कि कहाँ से पढ़ें, कैसे पढ़ें, कौन सी बुक ले, क्या करना चाहिए। तो देखो, क्वेश्चन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। स्टार्टिंग में अगर आप क्वेश्चन देख लेंगे तो आपको ये देखो, स्टार्टिंग में क्वेश्चन आपको समझ तो आएंगे नहीं कि भाई कौन सा ऑप्शन होगा, क्या आंसर होगा, लेकिन जब काफ़ी सारे क्वेश्चन सौ के आसपास, दो सौ के आसपास क्वेश्चन आप देख लेंगे या पढ़ लेंगे या कर लेंगे तो आपको ये आइडिया हो जाएगा कि किस टॉपिक से क्वेश्चन आता है और किस तरीके का क्वेश्चन आता है। बेशक आपको क्वेश्चन ये नहीं पता चलेगा इसका आंसर क्या होगा, लेकिन ये पता चल जाएगा कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आ रहा है और किस तरीके के क्वेश्चन CTET में पूछे जाते हैं। ठीक है, और यही मेरा मोटिव है, इसीलिए मैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा रही हूँ, वरना मैं थ्योरी भी स्टार्ट कर देती। तो थोड़े से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के बाद थ्योरी भी कर लेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस, पढ़िएगा और आंसर देखिएगा कि आप दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं तो दे दीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं question number first. Assertion, pen change कर लेते हैं। Teacher should employ multiple ways of assessment in their classroom. यानी कथन क्या है कि शिक्षक को क्या करना चाहिए, कई तरीके के मूल्यांकन करने चाहिए अपनी क्लास के अंदर। रीजन क्या है, children success and failure in classroom can not be accurately and adequately predetermined only by paper pencil test. कारण क्या है, क्योंकि एक टेस्ट किसी भी बच्चे को जज नहीं कर सकता कि उसकी सक्सेस है या फेलर है। भाई हम किसी भी एक टेस्ट से ये पता नहीं लगा सकते कि बच्चे किस लेवल के हैं, कैसा है, होशियार है, डल है, ठीक है। हालांकि बात अलग है कि हमारे यहाँ एक टेस्ट से ही लोगों को देखा जाता है कि भाई हाँ ये इंटेलिजेंट है, डल है, लेकिन बच्चे का हमें क्या करना चाहिए, मल्टीपल वेज ऑफ असेसमेंट होना चाहिए, यानी आकलन कई तरीके से होना चाहिए। एक तरीके के आकलन से कभी किसी का पता नहीं चलता कि उसका क्या परफॉर्मेंस है। तो दोनों ही ऑप्शन ठीक हैं, both A and R are true and R is the correct explanation of A, ठीक है। दोनों ही ठीक हुए कि भाई टीचर को बहुत सारे तरीके रखने चाहिए आकलन के। दूसरा है कि खाली पेपर पेंसिल टेस्ट से हम किसी बच्चे को एक्यूरेटली सटीक तरीके से बता नहीं सकते कि ये सक्सेस है या फेलर है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू बताइए। To teach a concept a teacher is giving multiple examples and subsequently ask student to form a rule considering the information gathered through those examples। यानी एक अवधारणा को पढ़ाने के लिए कोई भी टीप, कोई भी टॉपिक टीचर पढ़ा रहा है तो शिक्षक कई उदाहरण दे रहा है, बाद में छात्रों को उन उदाहरण के माध्यम से एकत्र की गई जानकारी पर विचार करते हुए एक नियम बनाने के लिए कह रहा है। यानी टीचर क्या कर रहा है कि पहले एग्जाम्पल दे रहा है, फिर रूल बता रहा है, उनसे कह रहा है कि रूल बनाओ, यानी कैसे जा रहा है, एग्जाम्पल टू रूल जा रहा है, ठीक है। Which of the following approach is being used here for concept formation among student? यानी बच्चों के बीच अवधारणा निर्माण के लिए कौन सा दृष्टिकोण यहाँ यूज किया जा रहा है, कौन सा उपागम टीचर लगा रहा है। ए ऑप्शन है डिडक्टिव यानी निगमानिक, बी ऑप्शन है इंडक्टिव, इसे निगमानिक नहीं बोलते हैं, प्रेरक नहीं बोलते हैं, कुछ और बोलते हैं हिंदी में, गूगल ट्रांसलेशन है ये। इमिटेशन होता है नकल करना और कंपटीशन होता है प्रतिस्पर्धा, जो हम आपस में कंपटीशन करते हैं। तो देखो कंपटीशन की यहाँ कोई बात नहीं हो रही है, टीचर क्या कह रहा है, कोई भी कंसेप्ट बच्चों को समझा रहा है कि पहले एग्जाम्पल दे दिए फिर उनके रूल बनाने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो टीचर क्या कर रहा है, एग्जाम्पल टू रूल जा रहा है, तो एग्जाम्पल टू रूल जाते हैं हम इंडक्टिव में। इंडक्टिव होता है कि बच्चे को पहले किसी भी टॉपिक को अगर हम पढ़ा रहे हैं तो उसे एग्जाम्पल बता रहे हैं, फिर उसके बाद उसके रूल बता रहे हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा सही है। और डिडक्टिव होता है कि हम बच्चे को पहले रूल बता रहे हैं फिर एग्जाम्पल बता रहे हैं, ठीक है, कि भाई रूल बता दिया या फिर फॉर्मूला बता दिया, उसके बाद हम एग्जाम्पल उसे करा रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, बी ऑप्शन हमारा सही हुआ। आगे चलते हैं question number three. To gain cooperation of students in classroom management a teacher should, यानी कक्षा प्रबंधन में छात्रों का सहयोग प्राप्त करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। यानी क्लास को मैनेज जब टीचर कर रहा है तो उसमें कोऑपरेशन की जरूरत पड़ेगी, भाई बच्चे सहयोग करेंगे जब भी तो क्लास को मैनेज कर पाएगा। तो एक टीचर को क्या करना चाहिए इसके लिए कि क्लास में स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन रखे, रिजिड कर दे बिल्कुल क्लासरूम के रूल जो हैं कि भाई तुम्हें सात बजे एंट्री लेनी है, अगर सात बज के एक मिनट हुए तो तुम क्लास के बाहर खड़े रहोगे, इस तरीके के रूल रखे। या फिर फ्रिक्वेंटली कंप्लेन करे उनके पेरेंट्स से अगर बच्चा मिसबिहेव कर रहा है तब वो कोऑपरेट करेंगे। या फिर reprimand the student for not following the rules, अगर बच्चे रूल फॉलो नहीं कर रहे हैं तो उन्हें डांट फटकार लगाए।
या फिर establish norms and rules for classroom in collaboration with student, यानी छात्रों के सहयोग से कक्षा के लिए नियम और मानदंड स्थापित करना, यानी बच्चों को, बच्चों के कोऑपरेशन से बच्चों से पूछे कि भाई तुम किस चीज़ में सेटिस्फाई हो, क्या तुम्हारे लिए रूल सही होंगे, किस तरीके के रूल और नॉर्म्स रखने चाहिए, यानी कोलाबोरेशन के साथ रूल रेगुलेशन बनाए। तो भाई बच्चे जब भी तो कोऑपरेट करेंगे जब बच्चों की भी उसमें सुनी जाएगी, बच्चों की नीड्स, बच्चों की इंटरेस्ट को ध्यान में रखा जाएगा। तो डी ऑप्शन हमारा ठीक है कि बच्चों के साथ जब मिलके टीचर कोई भी काम करेगा तो वो सारे रूल अच्छे होंगे, बच्चों के लिए भी और टीचर के लिए भी। टीचर अगर बच्चों को डांट रहा है तो बच्चे कभी भी सही नहीं हो सकते, ठीक है। उनके पेरेंट्स से कंप्लेन करना कोई सॉल्यूशन नहीं है, और अगर स्ट्रिक्ट रूल्स हों, रिजिड रूल्स हों तो भी बच्चे मैनेज नहीं कर पाएंगे, कोऑपरेट नहीं करेंगे। बच्चे कोऑपरेट कब रहेंगे? जब बच्चों की सुनी जाएगी, बच्चों को ध्यान में रखा जाएगा। तो डी ऑप्शन हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। Choose the option that correctly represent the context in which learning takes place in children, यानी उस विकल्प को चुने जो सही ढंग से उस संदर्भ को प्रतिनिधित्व करता है जिसमें बच्चा सीखता है। मतलब ऐसे ऑप्शन हमें चुनने हैं जिसमें हमें दिख रहा है कि बच्चा कुछ ना कुछ सीख सकता है। तो भाई तीन ऑप्शन यहाँ दिए गए हैं, ये तीनों भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, पहला दूसरा या फिर पहला तीसरा, कोई सा भी हो सकता है। फर्स्ट है गेम्स एंड प्ले, यानी खेल और जो खेल मतलब एक तो स्पोर्ट्स वाले खेल होते हैं, प्ले यानी हम खेलने के लिए जा रहे हैं, तो गेम्स और प्ले होगा, या फिर होम घर, या फिर क्लासरूम होगा। तो बच्चा जब खेलता है तब भी सीखता है, कहीं प्ले करने जाता है, कहीं खेलने जा रहा है वहाँ से भी सीखता है, अपने घर पे भी बच्चा सीखता है और क्लासरूम से भी सीखता है। तो तीनों जगह से सीखता है, कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ बच्चा ना सीखता हो, ठीक है। तो तीनों ही ऑप्शन हमारे सही हैं, सी ऑप्शन के अंदर दिए गए हैं, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number five. Which of the following is not an effective way to facilitate problem solving skills among students, यानी निम्नलिखित में से कौन सा छात्रों के बीच समस्या सुलझाने के कौशल को सुविधाजनक बनाने का एक प्रभावी तरीका है। सॉरी, प्रभावी तरीका नहीं है। देखो नहीं, बिल्कुल भी नहीं छूटना चाहिए। जैसे अब मुझसे छूट गया, अगर एग्जाम में इस तरीके से छूट जाता है तो एक नंबर साफ हो जाता है, बिल्कुल कट जाएगा आपका, ठीक है। तो नहीं पे ध्यान देना है कि कौन सा एक तरीका नहीं है, कौन सा एक अच्छा तरीका नहीं है किसी भी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए, सुगम बनाने के लिए। Facilitate discussion on the topic and encourage student for participation, कि डिस्कशन करें ज़्यादा से ज़्यादा किसी भी टॉपिक पर, बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वो भी पार्टिसिपेट करें, तो इससे तो प्रॉब्लम सॉल्व होगी। हमें क्या बताना है, गलत बताना है। Encourage student to brainstorm and generate ideas to solve problem, बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वो ब्रेन स्टॉर्मिंग करें। ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या होता है, नए नए आइडियाज सुझाना, कुछ नया सोचना, कुछ किसी चीज़ का सॉल्यूशन सोचना, नए नए मेथड सोचना, अपने दिमाग में नई नई रणनीतियाँ लेके आना कि इस प्रॉब्लम का ये सॉल्यूशन भी हो सकता है, कुछ इनोवेटिव सोचना, कुछ आइडियाज जनरेट करना प्रॉब्लम को सोल्व करने के, तो ये तो सही तरीका है।
Provide student with a variety of learning material to find solution to the problems. बच्चों को क्या है, इस तरीके के मौके दें, इस तरीके के लर्निंग मटेरियल दें तरह तरह के, जिससे कि प्रॉब्लम को सोल्व किया जा सके और उसका सॉल्यूशन निकाला जा सके। तो ये भी ठीक है भाई। Emphasize one use of pre determined step by step procedure for every problem, यानी प्रत्येक समस्या के लिए पूर्व निर्धारित चरण दर प्रक्रिया के एक उपयोग पर जोर दें, यानी एक ही तरीके से प्रॉब्लम को सोल्व करें स्टेप बाय स्टेप, जो पहले से तरीका चलता आ रहा है। तो भाई पहले कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है, बाद में कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है, तो हर प्रॉब्लम को हम एक ही तरीके से थोड़ी ना सोल्व करेंगे। तो यही ऑप्शन हमारा बेकार हुआ, यानी गलत हुआ, ये इफेक्टिव तरीका नहीं है, क्योंकि प्रॉब्लम पता नहीं किस तरीके की है, हर प्रॉब्लम में नया तरीका कुछ ना कुछ लगता है, नए आइडियाज़ लगते हैं, अलग मटेरियल लग सकता है, नया टॉपिक हो सकता है। तो ये ऑप्शन हमारा सही नहीं है, बाकी सारे पॉजिटिव हैं। हमसे क्या पूछा है, नोट पूछा है, तो हम क्या जाएंगे, डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। ठीक है, आगे चलें, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। Which of these is characteristic of a constructivist classroom, यानी इनमें से कौन सा रचनात्मक कक्षा की विशेषता है। बताओ भाई, रचनात्मक कक्षा कौन सी होती है, जिसमें बच्चे एक्टिवली सीख पाते हैं, एक्टिवली अपनी नॉलेज कंस्ट्रक्ट करते हैं, यानी सक्रिय रूप से अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं, हमेशा कुछ ना कुछ नया खोजने में लगे रहते हैं, बच्चों को वहाँ पे ध्यान में रखा जाता है, तो वो होती है कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम, जहाँ बच्चे ज्ञान का निर्माण करते हैं। Learners are passive in the process of learning, यानी सॉरी लर्नर्स यानी शिक्षार्थी सीखने की प्रक्रिया में निष्क्रिय हैं। तो कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में बच्चे तो एक्टिव रहते हैं सीखने में। Maximum emphasis is given on rote memorization of the text book, यानी ज़्यादा जो ध्यान है वो रट्टे पे दिया जाता है बुक की, तो ऐसा भी नहीं है, यहाँ रटने पे ध्यान नहीं दिया जाता कंस्ट्रक्टिविज्म में, यहाँ क्या है, एक्टिविटीज़ पे ध्यान दिया जाता है, कंसेप्चुअल नॉलेज पे ध्यान दिया जाता है, ना कि रटने पे, सीखने पे ज़्यादा ध्यान होता है। Asking of questions by children is not encouraged in the classroom, यानी अगर कक्षा में बच्चों द्वारा पूछे गए प्रश्न को प्रोत्साहित नहीं किया जाता, तो ये बात भी गलत है। कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में तो क्वेश्चनिंग ज़्यादा से ज़्यादा होती है, बच्चे क्वेश्चंस पूछें, टीचर्स उन्हें बताएं, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। डी ऑप्शन है previous experience of children are used for construction of new knowledge in the classroom. ये बात ठीक है कि कक्षा में नए ज्ञान के निर्माण के लिए बच्चे के पिछले अनुभवों का उपयोग किया जाता है। जैसे कि आपने लेसन प्लान जब बनाया था तो उसमें इंट्रोडक्टरी स्किल होती है कि बच्चे के पूर्व ज्ञान से जोड़ना, तो ये क्या है, ये होता है कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम, जहां हम बच्चे को जब पढ़ा रहे होते हैं तो हम पहले ये देखते हैं कि बच्चा पहले से कितना जानता है, फिर उस पुराने ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ के आगे कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, तो डी ऑप्शन डी ऑप्शन हमारा ठीक है कि कुछ भी हम नया पढ़ा रहे हैं तो बच्चे के पिछले अनुभव को जोड़ेंगे उसके साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number seven, which of the following belief of a teacher is detrimental to students learning, यानी एक शिक्षक का निम्नलिखित में से कौन सा विश्वास छात्र के सीखने के लिए हानिकारक है, बताओ।
टीचर किस चीज़ को गलत कह रहा है कि ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा, यानी कौन सा डेट्रीमेंटल है, यानी बच्चे के सीखने में कौन सा गलत है, कौन सा बाधा बनेगा। ए ऑप्शन है teach errors are a part of the process of learning, यानी टीचर अगर कह रहे हैं कि त्रुटियां सीखने की प्रक्रिया का एक हिस्सा है तो सही बात है, ये बात तो टीचर की भी सही है, सबकी सही है कि अगर बच्चे गलतियां करते हैं तो बच्चे गलती करके ही सीखेंगे। त्रुटियां क्या है, सीखने की प्रक्रिया का एक हिस्सा है। Making error is shameful act for the learners, यानी अगर टीचर ये कहने लगे कि गलतियां करना शिक्षार्थियों के लिए शर्मनाक कृत्य है तो क्या बच्चा कभी सीख पाएगा? अगर वो गलती ही नहीं करेगा तो वो सीखेगा कैसे? तो यही ऑप्शन हमारा ठीक होगा। बाकी आगे भी पढ़ लेते हैं कि errors provide insight into the gaps in the conceptual understanding of the learner, यानी त्रुटियां क्या हैं, शिक्षार्थियों की वैचारिक समझ में अंतरकाल वैचारिक समझ में अंत अंतराल को अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। यानी एरर्स जो हैं बच्चों को इंसाइट लर्निंग प्रोवाइड करते हैं, यानी बच्चों को एकदम से तरीके आते हैं, अच्छा मैंने ये गलती कर दी, हाँ इस तरीके से ठीक कर देता हूँ। कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बनती है बच्चों के अंदर। भाई हम मैथ करते हैं जैसे, तो हमसे गलतियाँ होती हैं, हम उस क्वेश्चन को दोबारा करते हैं तीन बार, तो हमें क्या है, हमारे कंसेप्ट क्लियर होते हैं, हमें इंसाइट लर्निंग हमारी डेवलप होती है कि हमें सूझबूझ आता है कि हाँ इस तरीके से होगा, तो ये बात तो ठीक है। Learners must be given the space to make errors without fear of being reprimanded, यानी बच्चों को एरर करने देने चाहिए बिना किसी डरे, बिना किसी डांट के। बच्चों को डर नहीं होना चाहिए कि अगर मैंने गलती कर दी तो टीचर पिटाई करेगा, डांट लगाएगा, तो ये डर बच्चों के अंदर नहीं रहना चाहिए। बच्चों को कहना मतलब स्पेस दिया जाना चाहिए कि वो एरर कर सकें बिना किसी डर के। तो ये ऑप्शन भी ठीक है, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। कौन सा उनकी लर्निंग में बाधा बनेगा, हानिकारक होगा, तो ये होगा कि अगर टीचर या कोई भी उन्हें कहे कि तुमने एरर कर दिया, ये सेमफुल एक्ट है बच्चों के लिए, तो ये बात बिल्कुल गलत है। एरर करना तो बहुत सही है, एरर करके ही आगे बढ़ते हैं। एरो क्या करते हैं, विंडो का काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, which of the following is an example of extrinsic motivation. दो तरह का मोटिवेशन होता है, एक तो इंट्रिंसिक मोटिवेशन, एक होता है एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन। ठीक है, इंट्रिंसिक को हम इंटरनल मोटिवेशन भी कह सकते हैं और एक्सट्रिंसिक को हम एक्सटर्नल मोटिवेशन भी कह सकते हैं। अब भाई नाम से पता चल रहा है इंटरनल मोटिवेशन यानी आंतरिक प्रेरणा। अगर कोई अंदर से ही प्रेरणादायक, अंदर से ही प्रेरित हो किसी काम को करने के लिए, जैसे नहीं कहते कि जुनून है अंदर से, कोई भी उस पर बाहरी कारक काम ना करे कि मैं कोई पढ़ाई कर रहा है, उसके पेरेंट्स उसे कहें ना कहें, टीचर्स कहें ना कहें, वो क्या है इंटरनल उसके अंदर ये चीज़ है कि वो खुद से पढ़ रहा है, खुद से मेहनत कर रहा है, उसके अंदर कोई सेल्फिश नहीं है कि भाई मुझे पैसे कमाने हैं या मुझे ये करना है, वो क्या है अपनी इच्छा से पढ़ रहा है। तो ये क्या है इंटरनल मोटिवेशन है जिसपे कोई भी प्रेशर काम नहीं करता, खुद की लगन बच्चे की जो होती है। ठीक है, एक्सटर्नल मोटिवेशन क्या है कि बच्चा किसी लालच में या डर के मारे पढ़ रहा है कि भाई मुझे तो पैसे मिल जाएंगे, कैश प्राइज मिलेगा, या फिर मुझे तो ये अवार्ड मिल सकता है इसलिए ज़्यादा मेहनत कर लूँ, दूसरे से आगे निकलना है, या फिर घर के खुश हो जाएंगे, मम्मी खुश हो जाएंगी भाई बहुत ज़्यादा है, या फिर पापा खुश हो जाएंगे, या मम्मी पापा को दिखाने के लिए बुक पढ़ रहे हैं, तो वो क्या है, एक्सटर्नल मोटिवेशन है जिस पे बाहरी कारक काम करे। ठीक है, तो पढ़ते हैं एग्जाम्पल कौन सा होगा। While doing research, Arman consult various sources to be sure about his learning, यानी अनुसंधान करते समय अरमान अपनी सीख के बारे में सुनिश्चित करने के लिए विभिन्न स्रोतों से परामर्श करता है। यानी अपनी सीख की मैं जो सीख रहा हूँ वो सही है नहीं है, तो अलग अलग सोर्सेज में जाता है, देखता है, कंसल्ट करता है। तो क्या है, अमन क्या है यहाँ पे इंट्रिंसिकली मोटिवेटेड है, उसे कोई कह नहीं रहा है कि तुम ये काम करो या फिर किसी लालच से भी नहीं कर रहा है वो। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, इंट्रिंसिक का। बी ऑप्शन छोड़ के पहले सी पढ़ लेते हैं। टू एंश्योर सेल्फ सेटिस्फैक्शन, यानी खुद को सेटिस्फाई करने के लिए सितारा क्या है, रेगुलर फीडबैक ले रही है अपने सीनियर्स से कि भाई साथ के साथ मुझे फीडबैक मिलता रहे, किसके लिए, अपनी संतुष्टि के लिए। ठीक है। For personal interest and to improve his capability Kulmeet practice the task regularly. Kulmeet क्या है, कोई भी टास्क उसे दिया गया उसकी डेली प्रैक्टिस कर रहा है, किस लिए, क्योंकि उसका खुद का इंटरेस्ट आ रहा है, खुद का मजा आ रहा है अपनी योग्यताओं को बढ़ाने के लिए। तो भाई कुलमीत क्या है, इंट्रिंसिकली मोटिवेटेड है, उस पर कोई प्रेशर काम नहीं कर रहा है। और यहाँ पे सितारा भी इंट्रिंसिकली मोटिवेटेड है। बी ऑप्शन है कि Ryan research from many sources for a project to get a cash prize. Ryan क्या कर रहा है, अलग अलग सोर्सेज से रिसर्च कर रहा है, किस लिए, कि भाई मुझे प्राइज मिल जाएगा। तो प्राइज क्या है, एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन है, यानी बाहरी कारक है, बाहरी प्रेरक है। ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। During the COVID nineteen pandemic has negatively affected the performance of student in examination, यानी कोविड नाइन्टीन के दौरान क्या हुआ था, बच्चों के प्रदर्शन को नकारात्मक रूप से प्रभावित किया गया था। बच्चों के एग्जाम नहीं हुए थे, एग्जाम हो रहे हैं तो कम टाइम के हो रहे हैं, उसमें भी बच्चे डर डर के दे रहे हैं कभी कोरोना ना हो जाए। तो इसमें कौन से रिलेशनशिप को हाईलाइट किया गया है इस स्टेटमेंट के अंदर, कंपटीशन और कॉग्निशन को, कि वहाँ पे प्रतियोगिता हुई थी या प्रतिस्पर्धा हुई थी, किसी से कॉम्पिटिशन था क्या कोरोना में। कॉग्निशन और इमोशन को, यानी अनुभूति और भावना, यानी संज्ञानात्मक और भावनात्मक को, हेरिडिटी और परफॉर्मेंस को, यानी आनुवांशिकता और प्रदर्शन को, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट को, आनुवांशिकता और पर्यावरण को। तो भाई देखो कोरोना में हेरिडिटी का तो कोई रोल नहीं था, है ना, कि उससे किसी के बच्चे के जीन्स को कोई दिक्कत हुई नहीं ना, ना कोई हेरिडिटी नहीं कोई प्रॉब्लम हुई, ना इसमें कोई परफॉर्मेंस की बात आ रही है कि भाई परफॉर्मेंस का या फिर कोई कंपटीशन बच्चों का वहाँ चल रहा था, बच्चों को तो अपनी जान बचानी मुश्किल हो रही थी। तो इसमें हमारे कौन से इमोशन अफेक्ट हुए, एक तो हम मेंटली अफेक्ट हुए कि हमें डर लगा रहता था, कभी चिंता हो रही है, कभी खुशी हो रही है, कभी गम हो, कभी कुछ कुछ दिक्कतें हो रही हैं बहुत सारी। हमारे इमोशंस अफेक्ट हुए कि घर में किसी को कोरोना हो गया तो वो भी अफेक्ट कर रहा है, पड़ोसी को हो गया तो उससे भी डर लग रहा है, सब्जी वाले को हो गया तो उससे भी डर हो रहा है। तो बी ऑप्शन हमारा ठीक है कि हमारे कॉग्निशन और इमोशन अफेक्ट हुए। ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर टेन बताइए, learning is more meaningful and effective when it is majorly, यानी सीखना अधिक सार्थक और प्रभावी होता है जब यह प्रमुख रूप से होता है। कब कब प्रभावी होता है सीखना? जब वो टीचर डायरेक्टेड हो, यानी टीचर बिल्कुल सिखा रहा है और बच्चे पैसिवली सीख रहे हैं, या फिर डायरेक्ट अपने दोस्तों से ही सीख रहे हैं, या फिर सीधा बुक से रट्टे मार रहे हैं, टेक्स्ट बुक सेंटर्ड हो, या फिर सेल्फ डायरेक्टेड हो कि खुद से सीखने की कोशिश कर रहे हैं, खुद से सारी चीज़ें सीख रहे हैं, इतने क्यूरियस है कोई भी बच्चा। तो भाई लर्निंग तभी तो हमारी अच्छी होगी, इफेक्टिव होगी, जब हम खुद से करने की कोशिश करेंगे, खुद से सीखेंगे, है ना, सेल्फ डायरेक्टेड होगी। तो डी ऑप्शन हमारा सही है, बाकी सारे गलत हैं। ना ही हम पाठ्य पुस्तक से इतनी जल्दी सीख सकते हैं, ना ही हम टीचर सेंटर्ड से इफेक्टिव सीख सकते हैं, और पीयर्स से भी इतना ज़्यादा नहीं सीख सकते। एक परसेंट को अगर ये ऑप्शन नहीं होता तो पीयर्स पे चले जाते, लेकिन इससे अच्छा ऑप्शन क्या है? खुद से सीखना, सेल्फ डायरेक्टेड, अगर हम खुद को ही निर्देश दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन बताइए, चिल्ड्रन लर्न बाय, यानी बच्चे कैसे सीखते हैं? पढ़कर, सुनकर, देखकर और करके करके सीखते हैं। तो भाई किस तरीके से बच्चे सीखते हैं? तो बच्चे सारे तरीके से सीखते हैं, पढ़ के भी सीखते हैं, सुन के भी सीखते हैं, देख के भी सीखते हैं और खुद से करके भी सीखते हैं। तो चारों ही ऑप्शन हमारे सही हैं, यानी डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बताइए, एसर्शन यानी दावा क्या है? It is important to allow student to take some control over their own learning, यानी छात्रों को मौके देने चाहिए कि वो स्वयं के सीखने पर कुछ नियंत्रण रखें, जैसे सीखना चाहे वैसे सीख सकें। रीजन क्या है? किसी और के सीखने पर नियंत्रण रखना, क्या करना है इसके बारे में निर्णय लेने से विद्यार्थियों की मदद करता है, यानी taking control over one's learning help student to make decision about what to learn and how, यानी अगर खुद पे कंट्रोल रहता है तो बच्चे ये डिसीजन ले पाते हैं कि हमें क्या सीखना है, कैसे सीखना है, कितना सीखना है, क्या गलत है, क्या सही है, अगर खुद पे कंट्रोल है तो, है ना। तो वही गलत चीज़ें भी तो सीख सकते हैं, तो कंट्रोल होना चाहिए खुद की लर्निंग पे। तो दोनों ही ऑप्शन हमारे सही हैं, both A and R are true, R is the correct explanation of A, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन बताइए, a teacher should promote activities which are, teacher को किस तरीके की एक्टिविटीज, किस तरह की गतिविधियों को बढ़ावा देना चाहिए जो एम्बिगुअस हो या अस्पष्ट हो, बिल्कुल भी स्पष्ट ना हो तो ऐसी एक्टिविटीज को बढ़ावा दें, या फिर कल्चरली अप्रोप्रिएट हो यानी सांस्कृतिक रूप से उपयुक्त हो, सभी की संस्कृति को ध्यान में रखा गया हो जिसके अंदर, या फिर बहुत ज़्यादा जटिल हो, बहुत ज़्यादा हार्ड हो, या फिर उनका कोई मीनिंग ही ना बनता हो, मीनिंगलेस हो। तो भाई कैसी एक्टिविटीज़ को बढ़ावा देना चाहिए आप ही सोचिए भाई, जिनका अर्थ नहीं निकलता तो ऐसी एक्टिविटी करवाने से क्या मतलब बनता है, या बहुत ज़्यादा जटिल हैं तो बच्चे उन्हें भी नहीं कर पाएंगे, और जो स्पष्ट ही नहीं है तो ऐसी एक्टिविटियों को बढ़ावा देने का क्या फ़ायदा। ऐसी होनी चाहिए जो कल्चरली अप्रोप्रिएट अप्रोप्रिएट हो यानी सांस्कृतिक रूप से उपयुक्त हो, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 14 बताइए, a teacher should design activities which promote. एक शिक्षक को ऐसी गतिविधियां डिजाइन करनी चाहिए जो पदोन्नति करना, क्या पदोन्नति करती हैं, क्या किस किस कैसी एक्टिविटीज को प्रमोट करना चाहिए, जो होपलेसनेस हो यानी निराशा से भरी हुई हो, जिनके आंसर सिर्फ एक ही आंसर हो, वन वर्ड हो। कन्वर्जेंट का मतलब होता है जिस कि कोई भी क्वेश्चन पूछा उसका एक ही आंसर दे दिया, बस कोई भी डेट पूछी तो उसका एक आंसर दे दिया। या फिर जिसमें डाइवर्जेंट थिंकिंग लगती हो बच्चे की, यानी अलग सोच लगती हो, वो कुछ अलग सोच सके, कुछ यूनिक सोच सके, कुछ इनोवेट सोच सके, कुछ क्रिएटिव सोच सके, या फिर ज़्यादा रट्टे पे जोर देती हूँ। तो कैसी एक्टिविटीज़ को डिज़ाइन करना चाहिए टीचर को, किस तरीके की एक्टिविटी प्रमोट करनी चाहिए? तो भाई ऐसी तो करनी चाहिए जिसमें बच्चे की थिंकिंग डेवलप हो, इमेजिनेशन डेवलप हो, बच्चा अलग अलग तरीके से सोच पाए, कुछ यूनिक सोच पाए। तो सी ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। Question number 15, according to contemporary theorist learning is primarily a dash activity, यानी समकालीन सिद्धांतकारों के अनुसार सीखना मुख्य रूप से एक कैसी गतिविधि है, मैकेनिकल है या फिर बिहेवियरिस्टिक है या फिर पैसिव है या फिर सोशल है। तो भाई अगर हम देखा जाए तो समकालीन जितने भी सिद्धांतकार हैं वो कहते थे कि प्राइमरी लर्निंग क्या है, किस तरह की एक्टिविटी है, एक सामाजिक गतिविधि, एक सामाजिक एक्टिविटी है, एक सोशल एक्टिविटी है। तो डी ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। Question number 16, assertion, a teacher should facilitate the development of problem solving strategies among student, यानी एक शिक्षक को सुविधा प्रदान करनी चाहिए भी समस्या समाधान रणनीतियों का विकास करने के लिए। यानी एक टीचर को किस तरीके की स्किल्स बच्चे के अंदर डेवलप डेवलप करनी चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटेजीज डेवलप करनी चाहिए, ठीक है। रीजन क्या है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटेजीज क्या है, इंप्रूव करती हैं लर्निंग को और थिंकिंग को बढ़ावा देती हैं, जो क्रिटिकल थिंकिंग है उसे पोषित करती हैं, उसे बढ़ावा देती हैं। तो कौन सा ऑप्शन ठीक होगा बताइए। A teacher should facilitate the development of problem solving strategies among student, problem solving strategies improve learning and foster critical thinking. तो दोनों ही ऑप्शन ठीक हैं, both A and R are true, R is the correct explanation of A, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 बताइए, it is important to dash the misconception among students, यानी भ्रांतियों को डैश करना महत्वपूर्ण है बच्चों के बीच। क्या करना, क्रिएट करना। तो हमें भ्रांति क्रिएट करनी चाहिए, यानी बच्चों के कंसेप्ट बिल्कुल बिगाड़ दें कि उन्हें गलत कंसेप्ट बताएं, तो क्रिएट करनी चाहिए मिसकंसेप्शन, या फिर अगर बच्चों के मिसकंसेप्शन हो गए हैं तो उन्हें आइडेंटिफाई करना चाहिए, या फिर अगर मिसकंसेप्शन है, मिसकंसेप्शन क्या होता है, कोई भी गलत कंसेप्ट दिमाग के अंदर बन जाना और बच्चा उसे दिमाग में रख रहा है, तो हमें वो क्रिएट करना चाहिए, या हमें उसकी पहचान करनी चाहिए, या हमें अनदेखा कर देना चाहिए, या फिर उसे बढ़ावा देना चाहिए। तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक होगा। भाई मिसकंसेप्शन को अगर हम प्रमोट करेंगे, बढ़ावा देंगे तो आगे तक बनते चले जाएंगे, इग्नोर करेंगे तो वो कभी सोल्व ही नहीं होंगे, और क्रिएट हम करेंगे तो फिर बची क्या जाएगा। तो हमें मिसकंसेप्शन को देखना चाहिए, आइडेंटिफाई करना चाहिए कि बच्चे के कंसेप्ट क्या बन रहे हैं, गलत बन रहे हैं तो क्यों बन रहे हैं, उन्हें सोल्व करना चाहिए डिस्कस करके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 बताइए, फियर अमंग स्टूडेंट्स यानी विद्यार्थियों में भय, इम्प्रूव लर्निंग सिग्निफिकेंटली यानी सीखने में महत्वपूर्ण सुधार लेके आता है अगर बच्चों के अंदर डर हो, उनकी लर्निंग में बाधा बनता है यानी सीखने के लिए हानिकारक है, या फिर सीखने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि अगर डर ही नहीं होगा तो बच्चे सीखेंगे नहीं, या फिर लर्निंग पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो देखो प्रभाव तो पड़ता है, अगर बच्चा डर रहा है, आपने देखा होगा कोई बच्चा बहुत ज़्यादा डर जाए कि मुझे स्कूल में नहीं जाना, वहाँ टीचर पीटेंगे, तो उसकी लर्निंग पे प्रभाव पड़ेगा, है ना। और डर लर्निंग के लिए ज़रूरी है, ये गलत बात है। बच्चा खुले माहौल में सीखता है, बिल्कुल फ्रीली होकर सीखता है, जहाँ उसे कोई प्रेशर ना हो, कहीं कोई डर ना हो, ठीक है। तो ये क्या है, लर्निंग में बाधा बनता है, लर्निंग के लिए हानिकारक है बच्चे का जो डर है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा सही है। सेकंड लास्ट क्वेश्चन बताइए, which of the following is likely to motivate students towards mastery learning, यानी निम्नलिखित में से कौन प्रेरित करने की संभावना है महारत हासिल करने की दिशा में। तो कि कौन आ, कौन मोटिवेट करता है बच्चों को मास्टरी लर्निंग करने की तरफ? अर्ज फॉर कॉम्पिटेंस की क्षमता के लिए आग्रह होनी चाहिए, या फिर अर्ज फॉर फेम, या अर्ज फॉर मनी, या पावर। तो बच्चे अगर मास्टरी लर्निंग करना चाहते हैं तो वो कैसे मोटिवेट होंगे कि भाई अपने क्षमताओं को देखेंगे कि हमारी क्षमता कितनी है, है ना, तभी तो मास्टरी लर्निंग करेंगे। ये नेम फेम के लिए करेंगे तो नेम फेम के लिए करेंगे तो ये क्या हो गया, ये तो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन हो गया कि मनी पावर के लिए, पैसे के लिए कर रहे हैं। अर्ज फॉर कॉम्पिटेंस होगा कि उनकी क्षमता देखनी है, क्षमता के लिए आग्रह क्या है, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बताइए, teacher can facilitate meaningful learning by, शिक्षक किसके द्वारा सार्थक सीखने की सुविधा प्रदान कर सकते हैं? डिस्करेजिंग कोऑपरेशन अमंग स्टूडेंट, यानी टीचर किस तरीके से क्या है, शिक्षक किसके द्वारा सार्थक सीखने की सुविधा को प्रदान कर सकते हैं, किस तरीके से फैसिलिटेट करते हैं मीनिंगफुल लर्निंग को। बच्चों को डिस्करेज करके जो वो कोऑपरेट कर रहे हैं उसे हतोत्साहित करें, तब मीनिंगफुल लर्निंग को फैसिलिटेट करेंगे, या फिर बच्चों के अंदर कंपटीशन डेवलप करें कि भाई तुम्हें एक दूसरे से क्या है प्रतिस्पर्धा करनी है, ये प्रोत्साहन नहीं है, कंपटीशन है। या फिर रट्टे पे ध्यान दें कि कंटेंट रटने पे ध्यान करें, या फिर जो बच्चों के कंसेप्ट बने हैं उनकी अवधारणाओं की समझ का मूल्यांकन करें, understanding valuing understanding of concept, जो उनके कंसेप्ट बने हैं उसे वैल्यू दें, उसे वैल्यूइंग करें, उसका मूल्य समझें, तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक होगा? तो भाई डी ऑप्शन ठीक होगा। टीचर किस तरीके से मीनिंगफुल लर्निंग को फैसिलिटेट कर सकता है, सुगम बना सकता है, बच्चों के कंसेप्ट को ध्यान में रख के, उसे वैल्यू करके, समझ के उन्हें। तो डी ऑप्शन हमारा सही है। तो होपफुली आपको क्लास अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, तो शेयर कर सकते हैं जहां भी आप जुड़े हुए हैं, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, जो भी CTET की preparation कर रहे हैं। तो this is all for today. Bye bye, take care. पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेरे साथ जुड़े रहिए।